नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि ये जो शेयर है वो सिर्फ और सिर्फ मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए है, ठीक है। ये आने वाले टाइम में मुझे लगता है 10 सालों में 50 गुना तक भी पैसा कर सकता है दोस्तों। और इसमें क्वालिटी बताएं तो ये जो है फार्मा सेक्टर का है, मतलब कि लेबोरेटरी टेस्टिंग जो है ये शेयर ये कंपनी करते हैं और मुझे लगता है लॉन्ग टर्म में जो है ज़बरदस्त पैसा छापने वाली कंपनी है। और मैं इस कंपनी की तरफ लेकर के चलता हूँ, कंपनी में जो क्वालिटी है वो बता देता हूँ दोस्तों। इस कंपनी के जो सेंटर है ना, जो मतलब कि लेबोरेटरी के जो ये टेस्ट करती है वो अलग अलग स्टेट में है, ठीक है। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, जम्मू कश्मीर, ठीक है, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, राजस्थान और इस जैसे बहुत सारे स्टेट में जो है इनके जो है लेबोरेटरी है। और ये जो इसमें क्या खास बात है वो मैं बता दूं। एक तो जो प्राइवेट सेक्टर से जो है 40% डिस्काउंट में जो है इनके टेस्ट होते हैं, ठीक है। ये जो लेबोरेटरी टेस्ट करती है, जो भी टेस्ट करती है, एक्सरे हो गया, ठीक है, सीटी स्कैन हो गया या कोई भी और जितने भी टेस्ट, ठीक है। तो ये फार्मा सेक्टर की ज़बरदस्त कंपनी है। मुझे लगता है जो है ये कंपनी ना यहाँ से जो है 10 सालों में 50 गुना तक पैसे वो कर सकती है, ठीक है। और यदि बात करें इस कंपनी की तो किसी भी प्राइवेट सेक्टर की लेबोरेटरी से 40% डिस्काउंट में जो है ये टेस्ट करती है, ठीक है। दूसरा मैं बता दूं, ये जो कंपनी है ना हाई क्वालिटी लेबोरेटरी टेस्ट करती है, मतलब कि क्लियरिटी साफ साफ मतलब नज़र आता है इसके जो है टेस्टों में, ठीक है, जो भी ये टेस्ट करती है, ठीक है। अब मैं लेकर के चलता हूँ कौन सी ये कंपनी है, तो कंपनी का नाम बता देता हूँ दोस्तों। कंपनी का नाम है कृष्णा डायग्नोस्टिक, ठीक है। इसकी अगर बात करें ना तो ज़बरदस्त ये कंपनी है, मुझे लगता है लॉन्ग टर्म में जो है अच्छा खासा पैसा आप इससे बना सकते हो, ठीक है। तो लेकर के चलता हूँ इसके होम पेज पे, देखते हैं कि क्या क्या इसके साथ है और क्या क्या मतलब इसमें क्या खास बात है वो भी देख लेते हैं, ठीक है। तो अगर बात करें इसकी तो इसने 60 प्लस सीटी स्कैन सेंटर है, मतलब साठ से ज़्यादा जो है सीटी स्कैन की मशीनें हैं। इसी के साथ 25 से ज़्यादा एम आर आई सेंटर्स है, ठीक है। चार सौ पैंसठ जो है इन्होंने जो है पैथोलॉजी लैब बनाई है। और इसी के साथ यदि बात करें आ, मतलब कि एक्सरे मशीन की, तो एक्सरे मशीन है इनके पास 850 के आसपास, ठीक है। तो ये जो है ऑल ओवर इंडिया जो है ये टेस्ट करते हैं फार्मा सेक्टर के जो जितने भी टेस्ट है, लेबोरेटरी टेस्ट। यदि बात करें कोविड कोविड में जो टेस्ट होते थे R T P C R test, वो इन्होंने जो है 9 लाख जो है इन्होंने जो जिसको बोलते हैं क्लाइंट, जिनको बोलते हैं मरीज, वो इन्होंने अटेंड किए थे। तो मुझे लगता है लॉन्ग टर्म में ज़बरदस्त पैसा बनाने वाली कंपनी है। अब क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी मैं लेकर के चलता हूँ कृष्णा डायग्नोस्टिक के शेयर के ऊपर की तरफ, तो छः सौ आठ रुपये के आसपास का शेयर प्राइस है और इसमें जब से लिस्टिंग हुई है इसकी तब से लेकर के लगातार जो इसमें गिरावट चल रही है, ठीक है। यदि बात करें इसके मतलब कि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की तो एक सौ उनतीस परसेंट का है, रिटर्न ऑन इक्विटी एक हज़ार बासठ परसेंट के, बहुत ही ज़्यादा मतलब सॉलिड जो है दोनों है, ठीक है। लेकर के चलता हूँ क्वालिटी की तरफ, मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट की तरफ। इससे पहले मैं बता दूं कि जब से इसकी लिस्टिंग हुई है दो हज़ार 21 के आसपास जो है लिस्टिंग हुई थी सितंबर में, तब से लेकर अब तक जो है लगातार गिरावट में ये स्टॉक चल रहा है। यदि बात करें पॉजिटिव पॉइंट्स की तो डेप्थ फ्री कंपनी है और इसने जो है डेप्थ डे जो है इसने इंप्रूव किया है सतानवे दिनों से छियासठ दिनों के अंदर, ठीक है। यदि बात करें इसमें एक नेगेटिव पॉइंट भी है कि प्रमोटर की जो होल्डिंग है वो सत्ताईस परसेंट के आसपास की है, ठीक है। मतलब कि लॉन्ग टर्म में जो है जैसे जैसे इसके प्रॉफिट बढ़ेंगे, मुझे लगता है लॉन्ग टर्म में ज़बरदस्त पैसा भी बनाएगी और इसी के साथ जो है इसकी जो सेवेंटी फाइव परसेंट होल्डिंग होती है प्रमोटर की, वो भी इसके पास देखने को मिलेगी। यदि बात करें इसके रिजल्ट्स की तो 2017 से लेकर के 21 के रिजल्ट दिखा देता हूं दोस्तों। तो इन्होंने जो नेट सेल हुई इसकी वो इस सत्तावन सत्तावन करोड़ की 2017 में, फिर एक सौ सैंतालीस, फिर दो सौ अट्ठावन, फिर तीन सौ छियानवे करोड़, मतलब लगातार जो है सेल इसकी बढ़ रही है। इसी के साथ यदि बात करें नेट प्रॉफिट की तो 2017 में 2 करोड़ का प्रॉफिट हुआ, फिर 12 करोड़ का, और पिछले साल की बात करें तो 112 करोड़, करोड़ का जो नुकसान हुआ। इसी के साथ 2021 की बात करें तो एक करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ। आने वाले टाइम में जो देखिएगा इसका सॉलिड बिजनेस है, मुझे लगता है लॉन्ग टर्म में ज़बरदस्त पैसा ये कंपनी बनाने वाली है। यदि बात करें जो है सी ए जी आर की, तो अभी जो इसका सी ए जी आर देखने को नहीं मिल रहा क्योंकि जो है ये कंपनी है ना हाल फिलहाल में जो है इसकी लिस्टिंग हुई है। यदि बात करें इस कंपनी के रिजर्व की तरफ, छः सौ उनतीस करोड़ के मतलब इसके पास रिजर्व में सेविंग में पैसे है और उनचास करोड़ के जो है कर्ज भी है। तो सेविंग के मुकाबले में कर्ज काफ़ी कम है, तो ये कंपनी जो है इस कर्ज को जो कि 49 करोड़ का है ये कम कर देगी और जीरो कर देगी बिल्कुल, जैसे जैसे इसके प्रॉफिट जो है इंक्रीज होंगे। यदि बात करें प्रमोटर की तो सत्ताईस परसेंट की प्रमोटर की होल्डिंग है और इसमें आप देखिएगा एफ I की होल्डिंग भी है चार परसेंट के आसपास की, डी I की अट्ठाईस परसेंट की होल्डिंग और पब्लिक जो उनतालीस परसेंट की होल्डिंग इसमें रखती है। तो ज़बरदस्त स्टॉक है, मुझे लगता है लॉन्ग टर्म में अच्छा पैसा इससे बना सकते हो आप। तो आपको कैसा लगता है स्टॉक बताइएगा ज़रूर। और दोस्तों कृष्णा डायग्नोस्टिक ने जो है ऑल टाइम यदि बात करोगे मतलब कि इसकी लिस्टिंग हुई थी बीस अगस्त 2021 में, तब से लेकर के लगातार जो है ये नेगेटिव में चल रही है, ठीक है। और यदि बात करें चौंतीस परसेंट के आसपास डिस्काउंट में भी चल रही है। यदि आप छोटा सा इन्वेस्टमेंट, बहुत ही ज़्यादा रिस्की शेयर है, लेकिन यदि चल जाता है लॉन्ग टर्म में जो अच्छा खासा पैसा आप बना सकते हो इस शेयर से। और यदि अभी की बात करें तो बहुत ही ज़्यादा डाउन पे मिल रहा है, मतलब लगभग जो है चौंतीस परसेंट के आसपास का जो है डिस्काउंट मिल रहा है। तो आप इसमें एंट्री लेने के बारे में सोच सकते हैं, लेकिन छोटी सी अमाउंट के साथ जो है इन्वेस्टमेंट कीजिएगा ताकि आपको लॉस हो भी जाए, बाय the way इस कंपनी में कोई दिक्कत आ जाए तो आपको जो आपका जो लॉस है वो छोटा सा हो और आपका जो लॉस है वो मेंटेन हो जाए, ठीक है। तो आओ दोस्तों आपको कैसा लगा वीडियो बताइएगा ज़रूर और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और जो दोस्त नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकॉन जो है प्रेस करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.